चलिए आज बनाते हैं हम चावल की खीर, जो कि हर किसी को पसंद होती है। तो इसके लिए हम एक लीटर दूध लेंगे। हमने यहाँ पर एक लीटर भैंस का दूध लिया है, आप चाहे तो गाय का भी ले सकते हैं। और खीर में डालने के लिए हम कुछ ड्राई फ्रूट्स लेंगे, जैसे में हमने आठ से दस काजू लिए हुए हैं, दस से बारह बादाम, एक बड़ा चम्मच किशमिश और कोकोनट को हमने इस तरह से थोड़ा ग्रेट कर लिया है। जो सूखा वाला कोकोनट होता है उसे हमने ग्रेट कर लिया था। और आठ से दस इलायची लेंगे, इलायची से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब हमने एक लीटर दूध लिया हुआ है तो उसके लिए हमने दो बड़े चम्मच के करीब चावल लिए हैं। ये बासमती के चावल हैं, जो छोटे वाले साइज़ के होते हैं वो वाले चावल हैं। अब दूध को हम बॉईल होने के लिए रख देंगे और इसे इस तरह से थोड़ा चलाते रहेंगे, जिससे ये दूध नीचे तली में लगेगा नहीं। तो जब तक हमारा दूध गर्म हो रहा है तब तक हम चावल को धुल लेते हैं। तो चावल को इस तरह से हमने एक बड़ी कटोरी में ले लिया और इसमें पानी डाल के इस तरह से इसे दो बार अच्छे से धुल लेंगे। अब इसका हम पानी निकाल देंगे और इसी तरह से एक बार और धुल लेंगे। तो ये हमारे इस तरह से चावल धुल गए हैं। अब हम इसमें पानी डाल के पाँच मिनट के लिए इसे रख देंगे साइड में, जब तक हमारा दूध गर्म हो रहा है। तो दूध में हमारे बढ़िया तरह से बॉईल हो गया है तो इस तरह से थोड़ा इसे चलाते रहेंगे और इसमें जो हमने धुले थे चावल, धुले हुए चावल को मिक्स कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे अच्छे से बॉईल होने देंगे जब तक कि हमारा दूध आधा ना हो जाए। एक लीटर दूध है तो उसका हमें आधा लीटर दूध रहने देना है, इतना हमें पकाना है इसे। तो ये हमारा थोड़ा पक गए, थोड़े चावल पक गए हैं तो अभी हमारे पूरी तरह से चावल नहीं पके हैं, इसलिए अब इसे थोड़ी देर और पकने देंगे। तो हमारे चावल बढ़िया तरह से पक गए हैं। अब इसमें हम चीनी डालेंगे। चीनी हम चार चम्मच डालेंगे। जो खाने वाली चम्मच होती है उस चम्मच से हम चार चम्मच चीनी डालेंगे। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप एक चम्मच और डाल सकते हो। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से इसे थोड़ा पकने देंगे। तो अब हमारे चावल बढ़िया तरह से पक गए हैं। तो अब इसमें एक छोटा चम्मच हम डालेंगे इलायची पाउडर। इसको थोड़ा हमने दरदरा कर लिया था, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। कोकोनट डाल देंगे ग्रेट किया हुआ, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। किशमिश डालेंगे। किशमिश को हमने थोड़ा धुल लिया था, तो धुलने के बाद किशमिश डालेंगे। और बादाम को थोड़ा हमने इस तरह से दरदरा कर लिया है। काजू को भी हमने इस तरह से थोड़ा मोटा मोटा काट लिया था इसे। और इन सबको मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इन्हें भी अच्छे से दूध में बॉईल होने देंगे। इसी तरह से उबलने देंगे।
तो इस तरह से ये हमारी खीर बढ़िया तरह से पक गई है। देखिए कितनी बढ़िया तरह से दिख गई है। चावल भी इसमें बढ़िया तरह से मिक्स हो गए हैं और गाढ़ी भी ये बढ़िया हो गई है। तो ये हमारी खीर बन के तैयार है। तो आप भी एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी लगती है। और अक्सर कोई भी फेस्टिवल होता है तो सबसे पहले घर में चावल की खीर ही बनती है। तो आप एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी बनेगी खाने में। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो please dosto मेरे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए। Thank you for watching.